Hello everyone, welcome to Global Academy. Students, Basic English Grammar की जो हमने सीरीज शुरू की हुई है उसकी ही ये उसका ये अगला पार्ट हम शुरू करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने डिस्कस किया था पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसमें कि हमने eight parts of speech discuss किए थे। उनका मैंने थोड़ा थोड़ा आपको इंट्रोडक्शन दिया था, जितने भी एट पार्ट्स ऑफ स्पीच थे। तो आज हम इन तमाम पार्ट्स ऑफ स्पीच को अब अलग अलग से हम डिस्कस करेंगे, इन डिटेल हम डिस्कस करेंगे। सबसे जो पहला पार्ट है इसका नॉन है। नॉन के बारे में हम पूरा डिस्कस करेंगे कि नॉन क्या होता है, इसकी कितनी टाइप्स हैं और इसके अंदर जो कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जिनके बारे में अक्सर हमें कन्फ्यूजन होता है, एग्ज़ाम में भी अक्सर हम कंफ्यूज होते हैं। वो तमाम फैक्ट्स मैं इससे रिलेटेड आपको बताऊंगा ताकि एग्ज़ाम में भी अगर कभी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो वहाँ आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस वीडियो के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि नॉन होता क्या है। नॉन ये एक नाम है किसी पर्सन का, किसी प्लेस का या किसी थिंग का। जैसे दुनिया के अंदर हज़ारों चीज़ें हैं, हज़ारों जगहें हैं, तो हर एक चीज़ को हम जिस नाम से पुकारते हैं, दुनिया के अंदर जितनी भी वस्तुएं हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, हम उनको जिस जिस नाम से पुकारते हैं उसी नाम को हम कहते हैं नॉन। यानी नॉन क्या है, ये किसी भी जगह का नाम हो सकता है, किसी प्लेस का नाम हो सकता है, किसी आदमी का नाम हो सकता है या किसी थिंग का नाम हो सकता है। इसी को हम कहते हैं नॉन। इसकी अब कुछ टाइप्स हैं, वो हम टाइप्स आगे डिस्कस करेंगे बारी बारी। इसमें हम एक तो प्रॉपर नॉन डिस्कस करेंगे, कॉमन नॉन डिस्कस करेंगे, मटेरियल नॉन डिस्कस करेंगे, collective noun, concrete and abstract noun. उसके अलावा लास्ट में हम काउंटेबल और अनकाउंटेबल नॉन डिस्कस करेंगे। उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर, जैसे इंडिया जो वर्ड है इसके साथ हैज़ आता है या हैव आता है, दोनों आते हैं, हैज़ भी आता है और हैव भी आता है। हैज़ कब यूज़ होता है इंडिया के साथ और हैव कब यूज़ होता है, इज़ कब यूज़ होता है और आर कब यूज़ होता है, ये हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा मैथ और केमिस्ट्री के साथ कौन सा नॉन यूज़ होता है, ये कौन सा नॉन है, हैप्पीनेस एंड सैडनेस ये कौन सा नॉन है। उसके अलावा सैड तो नॉन नहीं है लेकिन सैडनेस नॉन है, ये नॉन क्यों है ये भी हम देखेंगे। उसके अलावा मनी, मनी जो है आपको पता है मनी को हम गिन सकते हैं, पैसे को हम गिन सकते हैं, लेकिन ये अनकाउंटेबल नॉन है, तो ये क्यों है अनकाउंटेबल नॉन वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। उसके अलावा स्टार्स हैं, स्टार जो है ये काउंटेबल नॉन है, इसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो ये तमाम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बीच में आएंगे जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है स्टूडेंट्स, आपसे रिक्वेस्ट है आप पूरी वीडियो देख लीजिए। जो भी नए व्यूवर्स हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं नए व्यूवर्स से कि इससे पहले मैंने जो तीन फोर वीडियोस ऑलरेडी बनाई हुई हैं इस सीरीज़ की, तो उन तमाम को भी देख लीजिए ताकि अगर आप पहले फर्स्ट से ही शुरू करें तो फिर जो है आग, आप आगे भी आपको पूरा फ़ायदा होगा। वरना अगर बीच में ही आप एक आध वीडियो दे, देखोगे तो उससे बेटर मैं ये आपको कहूँगा कि आप जो है आप टाइम वेस्ट आप मत कीजिए। आपको अगर English Grammar के ऊपर मास्टरी करनी है तो आप पूरी सीरीज जो है फर्स्ट से ही आप देखना शुरू कर दीजिए। So let's begin with our lecture. सबसे पहले हम देखेंगे इसकी पहली टाइप नॉन की, वह है प्रॉपर नॉन। प्रॉपर नॉन क्या होता है? प्रॉपर नॉन वो नॉन होता है जो किसी स्पेसिफिक पर्सन का नाम हो, किसी स्पेसिफिक प्लेस का नाम हो, या किसी स्पेसिफिक जगह थिंग का नाम हो, या किसी स्पेसिफिक जगह का नाम हो। जैसे स्पेसिफिक जगह, कोई ख़ास जगह, कोई ख़ास नाम, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं प्रॉपर नॉन। फॉर एग्जांपल जान, तो ये एक किसी खास आदमी का नाम है, यानी जितने भी दुनिया के अंदर किसी भी लड़के का कोई भी नाम है उस नाम को हम कहते हैं प्रॉपर नॉन। जैसे अमन हो गया, जॉन हो गया, या किसी जगह का नाम हो, मान लो दिल्ली, तो ये दिल्ली क्या है? ये किसी स्पेसिफिक जगह का नाम है। इंडिया के अंदर एक स्पेसिफिक जगह है, एक जगह है जिसको हम दिल्ली कहते हैं, इसलिए ये प्रॉपर नॉन हो गया। इसी तरीके से इंडिया वर्ल्ड ग्लोब जो है, ग्लोब के अंदर या दुनिया का जो नक्शा है उसके अंदर एक जगह है जिसको हम लंदन कहते हैं, तो ये जो है ये भी प्रॉपर नॉन है, ये किसी स्पेसिफिक जगह का नाम है। इसी तरीके से ताजमहल, ताजमहल क्या है? ये किसी खास बिल्डिंग का नाम है, तो ये भी जो है स्पेसिफिक बिल्डिंग का नाम है, इसलिए ये भी प्रॉपर नॉन है। तो प्रॉपर नॉन वो होता है जो किसी स्पेसिफिक पर्सन का नाम है, किसी प्लेस का नाम हो या किसी थिंग का नाम हो, तो उनको हम कहते हैं प्रॉपर नॉन। तो ये हो गया पहला नॉन, फर्स्ट नॉन हो गया प्रॉपर नॉन। नेक्स्ट हो गया कॉमन नॉन। कॉमन नॉन क्या होता है? कॉमन नॉन वो नॉन होता है जो इन जनरल किसी पर्सन की क्लास को, यानी आ, कोई पर्सन पर्सन की क्लास को, या जनरली पर्सन्स को हम क्या कहते हैं, या किसी प्लेस, दो या तीन या चार प्लेसेस उनके अंदर क्या कॉमन चीज़ है, उस उस पूरी क्लास को हम क्या कहते हैं, क्लास ऑफ प्लेस को क्या कहते हैं, या उस थिंग वो जो या कुछ चीज़ें हैं उनकी कौन सी क्लास है, यानी कुछ पर्सन्स उनकी कौन सी क्लास है, कुछ जगहों के नाम है उनकी कौन सी क्लास है, उनके अंदर क्या कॉमन चीज़ है, या किसी कुछ चीज़ें ऐसी हैं उनको कॉमनली हम किस नाम से पुकारते हैं, ये हो गया कॉमन नेम। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक नाम, एक एग्जांपल के साथ में ये पूरी चीज़ आपको समझाऊंगा। मान लो ये एक लड़का है और ये एक लड़की है। अब हम देखेंगे कि इन दोनों के अंदर कॉमन क्या है, क्योंकि हम कॉमन नॉन पढ़ रहे हैं, तो इन दोनों को हम कॉमनली किस नाम से पुकार सकते हैं। ये लड़का है, ये लड़की है, तो कॉमनली हम इनको क्या किस नाम से पुकार सकते हैं, हम इनको ह्यूमन कह सकते हैं कि ये दोनों जो है इंसान हैं।
तो इसलिए ये जो वर्ड है ह्यूमन, जो दोनों चीज़ों के बीच में कॉमन है, उसको हम कहते हैं वो वर्ड जो है कॉमन नॉन होता है। जैसे ह्यूमन, तो ह्यूमन ये एक कॉमन नॉन है। इसी तरीके से मान लो लड़कियां कुछ हैं, जैसे ये सीता है, ये गीता है, ये इकरा है, ये तीन लड़कियां हैं और इन तीनों लड़कियों को हम कॉमनली किस नाम से पुकारते हैं? इनको हम गर्ल्स कह सकते हैं। तो गर्ल्स ये एक कॉमन नॉन है, गर्ल हो गया कॉमन नॉन। इसी तरीके से ये मुंबई है, ये दिल्ली है, ये कलकत्ता है। इन तीनों जगहों को हम कॉमनली, ये तीनों चीज़ें क्या हैं कॉमनली, इनको हम सिटी कह सकते हैं। ये तीनों जो है सिटीज़ हैं, तो सिटी ये भी एक कॉमन नॉन है। इसी तरीके से मान लो हमारे पास कुछ जानवर हैं, ये हो गई भैंस, ये हो गई बकरी, ये हो गई गाय, ये हो गया बैल। तो ये चारों, इन चारों के अंदर कॉमन क्या है? अगर हमने इन चारों को कॉमनली पुकारना हो तो किस नाम से पुकार सकते हैं? हम कह सकते हैं कि ये तमाम जो है एनिमल्स हैं। क्या है ये? एनिमल्स हैं। इन तमाम चीज़ों के अंदर कॉमन क्या चीज़ है? एनिमल। तो एनिमल भी है, ये एक कॉमन नॉन है, ये वर्ड भी कॉमन नॉन है। इसी तरीके से हाउस, ये भी कॉमन नॉन है। फूड, जैसे हम ये आ, हमारे सामने आठ दस किस्म की गज़ाएँ खाने हैं, तो उन तमाम चीज़ों का हम कॉमनली फूड कह सकते हैं। इसी तरीके से मान लो हम स्टेट्स की बात कर रहे हैं, ये गुजरात है, ये यूपी है और गुजरात है, यूपी और ये उड़ीसा है। तो इन ती, तीनों चीज़ों के अंदर कॉमन क्या है? ये तीनों जो है स्टेट हैं, इसलिए स्टेट ये भी एक कॉमन नॉन है। ये स्टेट, ये जो वर्ड है ये भी कॉमन नॉन है। इसी तरीके से जो कंट्री वर्ड है, ये वर्ड भी कॉमन नॉन है, यानी बहुत सारी कंट्रीज़ के लिए कंट्री जो है ये हम इंडिया भी है, पाकिस्तान है, इसी तरीके से भूटान है, नेपाल है, चाइना है। तो ये चारों चीज़ें ये क्या है? ये कंट्रीज़ हैं। तो ये कंट्री भी जो है ये भी कॉमन नॉन है। तो कलेक्टिवली हम किसी चीज़ को किस नाम से पुकारते हैं वो उसी को हम कहते हैं कॉमन नॉन। तो स्टूडेंट मुझे उम्मीद है कि आपको कॉमन नॉन का पता चल गया होगा। जनरली ये किसी क्लास ऑफ पर्सन होता है या किसी प्लेस या किसी जगह को कॉमनली हम किस नाम से पुकारते हैं, that is called the common noun. Next हो गया मटीरियल नॉन। अब मटीरियल नॉन क्या होता है? Material noun it the name of material or a substance, यानी किसी मटीरियल का नाम या किसी सब्सटेंस का नाम, किसी चीज़ का नाम या मटीरियल का नाम, उसको वो हो गया मटीरियल नॉन। फॉर एग्जांपल वो क्या चीज़ है, जैसे वो चीज़ें जो कुदरत ने हमें दी हैं या वो चीज़ें जो हमने खुद अपने हाथ से बनाई हैं, दो चीज़ें इसमें आती हैं, या वो जो हमें कुदरत ने दी हैं, कुदरत की तरफ से मिली हैं, नेचर की तरफ से हमें चीज़ें मिली हैं, या जो हमने अपने हाथों से बनाई हैं, ये तमाम चीज़ें मटीरियल नॉन हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल गोल्ड, तो ये क्या है? ये ये गोल्ड ये एक चीज़ है जो नेचर की तरफ से हमें मिली हुई है, सिल्वर भी नेचर की तरफ से हमें मिला हुआ है, तो ये भी मटीरियल नॉन है। साल्ट नेचर की तरफ से मिला है, it is also a material noun. Air material noun है, वाटर मटीरियल नॉन है, मिल्क मटीरियल नॉन है, वुड भी मटीरियल नॉन है। ब्रिक्स ईंटें ये हमने हाथ से बनाई हैं, स्टोन ये भी मटीरियल नॉन है, स्टोन भी मटीरियल नॉन है। कप, कप हम हाथ से बनाते हैं, मटीरियल नॉन। गिलास हमने हाथ से बनाया, पैंट हाथ से बनाई, शर्ट हाथ से बनाया, तो ये तमाम चीज़ें जो है मटीरियल नॉन है। और ये जो है ये कॉमन नॉन भी हैं। क्यों? क्योंकि गोल्ड को हम क्या कहते हैं, मान लो यहाँ भी गोल्ड है, यहाँ भी गोल्ड है, यहाँ भी गोल्ड है, तो कॉमनली सारे को हम गोल्ड ही कहते हैं। तो मटेरियल नॉन जितना भी है ये का, इसको हम कॉमन नॉन भी कह सकते हैं। जैसे पैंट है, ये भी पैंट है, ये भी पैंट है, ये भी पैंट है, तो कॉमनली हम इनको पैंट ही कहते हैं। इसी तरीके से अगर मेरे पास दस शर्ट्स हैं तो हर इनको कॉमनली हम शर्ट कहते हैं। तो material noun it is also a common noun. तो स्टूडेंट्स मटेरियल नॉन के बारे में भी मुझे उम्मीद है आपको पता चल गया होगा मटेरियल नॉन कौन से नॉन होते हैं। अब हम कलेक्टिव नॉन की बात करते हैं। कलेक्टिव नॉन क्या होता है? It refers to a set or a group of people, यानी एक पीपल्स का एक ग्रुप है, या एनिमल्स का एक जैसे एनिमल्स का ग्रुप हो, या एक जैसी थिंग्स का ग्रुप हो, उसको हम कहते हैं कलेक्टिव नॉन। यानी एक जैसे लोगों का ग्रुप, एक जैसे एनिमल्स का ग्रुप, या एक जैसी चीज़ों का ग्रुप, उसको हम कहते हैं कलेक्टिव नॉन। फॉर एग्जाम्पल मान लो यहाँ कुछ लोग हैं, चार आदमी यहाँ बैठे हुए हैं, तो इन चारों को हम कलेक्टिवली हम क्या कह सकते हैं? पीपल हैं, तो ये हो गए आदमी। इसी तरीके से अगर क्राउड, ये भी कलेक्टिव नॉन है, यानी यहाँ हज़ारों लोगों का एक झुंड है, तो इसको हम क्राउड कह सकते हैं। पीपल और क्राउड में क्या फ़र्क है? पीपल हम तीन या चार लोगों को भी कह सकते हैं, लेकिन जो क्राउड होता है इसमें हज़ारों लोग होते हैं, लेकिन सिर्फ लोग, एक जैसे लोग, तो उसको हम, ये भी एक कलेक्टिव नॉन है, यानी कलेक्टिवली हम इनको क्राउड कह सकते हैं। इसी तरीके से टीम है, टीम क्या है? ग्यारह लोगों की एक टीम है, ग्यारह लोग हैं इसके अंदर, तो उस पूरे को कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं? टीम कहते हैं। इसी तरीके से हज़ारों गायें हैं या दस या बीस गायें हैं, उनको हम हर्ड कहते हैं, हर्ड ऑफ काउज, तो ये हर्ड भी एक कलेक्टिव नॉन है। फ्लॉक ऑफ शीप, बहुत सारी शीप हैं, उनको हम फ्लॉक कहते हैं, या बर्ड्स है, बहुत सारे बर्ड्स हैं, उनको भी हम फ्लॉक ऑफ बर्ड कहते हैं। तो ये जो वर्ड फ्लॉक है ये भी एक कलेक्टिव नॉन है। इसी तरीके से स्टेट, यानी स्टेट जो है, स्टेट में बहुत सारी स्टेट्स आती हैं, तो ये कलेक्टिवली हम इनको स्टेट कहते हैं। इंडिया के अंदर 28 स्टेट्स हैं, तो कलेक्टिवली हम उनको स्टेट कहते हैं। इसी तरीके से दुनिया के अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, तो कलेक्टिवली हम उनको कंट्री कहते हैं। तो कलेक्टिवली हम किसी ग्रुप को किस नाम से पुकारते हैं वो हो गया कलेक्टिव नॉन। तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा।
अब हम इसमें मज़ीद कुछ चीज़ें देखते हैं। जैसे हमने पीपल की बात की, क्राउड की बात की, टीम की बात की, तो पीपल के साथ आर का यूज़ होता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। जब भी पीपल कहीं आए तो उसके साथ हमेशा आपने आर यूज़ करना है। जैसे people are gathered in the hall, people के साथ हमेशा आर का यूज़ होता है, इज़ का यूज़ नहीं होता, ये आपको याद रखना है। Peoples are gathered in the hall. लेकिन जब हम ये, और दूसरी बात यह कि पीपल जो है ये प्लूरल वर्ड है, पीपल्स कभी भी नहीं आता है। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है कि पीपल्स भी कभी कभी आता है, और वो कब आता है वो मैं आपको बताता हूँ। जब दो या तीन मुल्कों के लोगों की बात हो उस वक़्त पीपल की जगह हम पीपल्स कहते हैं। अगर एक ही मुल्क के लोग हों तो पीपल कहेंगे, अगर दो या तीन मुल्कों के लोग हों तो उसको हम पीपल्स कहते हैं। जैसे peoples from USA, India and France are, तो ये आपको याद रखना है, ऐसी सिचुएशन में पीपल्स आएगा ना कि पीपल आएगा। तो कभी ये एरर से रिलेटेड जब क्वेश्चन आता है तो स्पॉटिंग एरर, तो वहाँ आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है। इसी तरीके से क्राउड के साथ भी हमेशा जो है इज़ आता है, पीपल के साथ हमेशा आर आता है, लेकिन क्राउड के साथ हमेशा इज़ आता है। जैसे crowd is gathered in the street, there is a crowd of women, womens का क्राउड है तो इज़ इसके साथ यूज़ होगा। तो क्राउड भी, ये भी एक प्लूरल वर्ड है, लेकिन कभी कभी क्राउड भी जो है एज ए प्लूरल इसके साथ एस भी यूज़ होता है। तो वो एस कब यूज़ होता है वो मैं आपको बताऊंगा। मान लो यहाँ एक क्राउड, एक किस्म का क्राउड है और यहाँ जो है दूसरी किस्म का क्राउड है। मान लो ये दिल्ली में क्राउड है और ये क्राउड जो है बम्बई में है, लेकिन ये जो दोनों क्राउड हैं ये क्या कर रहे हैं, ये गवर्नमेंट के खिलाफ स्लोगन्स दे रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि बोथ the crowds, ये क्राउड भी और ये क्राउड भी, जब हम दोनों क्राउड्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ आएगा क्राउड्स, यानी both the crowds are raising slogan, ये क्राउड भी और ये क्राउड भी, ये दोनों के लिए हम क्राउड्स यूज़ करेंगे। दोनों क्राउड क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट के खिलाफ जो है ये झंडा, ये नारेबाजी कर रहे हैं। लेकिन जब एक ही क्राउड हो, एक जगह का क्राउड हो, तो उसके साथ हमेशा क्राउड यूज़ होता है। लेकिन जब दो जगहों के क्राउड है या तीन जगहों के क्राउड हो तो उनके साथ हमेशा क्राउड्स यूज़ होता है। तो ये आपको याद रखना है। इसी तरीके से एक और चीज़ आपको याद रखनी है, टीम। टीम की बात होती है, Indian team, Indian team is going to South Africa, तो इंडिया के साथ भी हमेशा इंडियन टीम के साथ इसके साथ हमेशा इज़ का यूज़ होता है। Indian team is going to South Africa, तो इसके साथ हमेशा you is is use होता है। इसी तरीके से कुछ और फैक्ट्स हम देखते हैं। पीपल के साथ क्या यूज़ होता है, इज़ यूज़ होता है या आर यूज़ होता है, ये हम देखते हैं। पुलिस के साथ, सॉरी, पुलिस के साथ इज़ यूज़ होता है और आर भी यूज़ होता है, यानी पुलिस के जो वर्ड है इसके साथ इज़ भी यूज़ होता है और आर भी। तो इसके साथ इज़ का भी यूज़ होता है और आर का भी हम देखते हैं। जैसे जब पुलिस एज ए डिपार्टमेंट बात हो, यानी पुलिस की जब बात करते हैं हम एज ए डिपार्टमेंट, तो उस वक्त उसके साथ इज़ यूज़ होता है। जैसे police is donating ten crore rupees to the PM relief fund, police जो है डोनेट कर रही है कुछ पैसे, दस लाख रुपए पीएम रिलीफ फंड में डोनेट कर रही है। तो यहाँ ये जो पुलिस है ये एज ए डिपार्टमेंट यूज़ हुआ है। तो जब police as a department use हो तो उस वक्त इसके साथ इज़ लगाना है। या जैसे police is searching for a criminal, police department जो है ये एक क्रिमिनल की सर्च में है, तो जब police as a department use हो उसके साथ इस वक्त इज़ लगेगा। लेकिन जब पुलिस एज ए इंडिविजुअल, यानी जब पुलिस के लोगों की बात हो, डिपार्टमेंट के नहीं बल्कि जो पुलिस के साथ जो लोग जुड़े हुए हैं उन लोगों की जब बात हो तो उस वक्त हम लगाएंगे आर। जैसे police are patrolling in my area due to the lockdown, आजकल चूंकि लॉकडाउन है इसलिए पुलिस के लोग जो है यहाँ पेट्रोल कर रहे हैं, तो इस वक्त जो है ये डिपार्टमेंट नहीं कर रहा है बल्कि ये पुलिस के कुछ लोग कर रहे हैं पेट्रोल, तो यहाँ इसके साथ आर लगेगा। तो स्टूडेंट्स आपको याद रखना है कि जब as a department police word use हो तो इज़ लगाएंगे, और जब एज ए लोग यूज़ हों, एज ए पीपल यूज़ हों, तो उसके साथ लगाएंगे हम आर। इसी तरीके से स्टेट की जब कहीं बात हो उसके साथ हमेशा, तो इस तरीके से जब हम स्टेट की बात करते हैं तो स्टेट के साथ हमेशा इज़ का यूज़ होता है। जैसे मान लो हम यूपी की बात कर रहे हैं, वो एक स्टेट है, या गुजरात की बात करें वो, वो एक स्टेट है, तो इनके साथ हमेशा इज़ का यूज़ करना है। जैसे UP is the largest state. इसी तरीके से अगर किसी और महाराष्ट्र की या यूपी की या गुजरात की या उड़ीसा की, जब इन स्टेट्स के नाम आए तो इनके साथ हमेशा हमको इज़ का यूज़ करना है। इसी तरीके से जब कंट्री की बात आए तो जब कंट्री की कंट्री की बात हो तो उसके साथ भी जो है हमेशा इज़ लगाना है। जैसे India, India is the second largest country in the world. जब इंडिया को, इंडिया का ये जो नाम है, जब इसको हम एज ए कंट्री यूज़ करें तो इज़ लगाना है, और जब हम इंडिया ये जो नाम है इसको हम एज ए टीम बात करें तो इसके साथ लगाना है हैव या आर का यूज़ करना है। यानी जब इंडिया एज ए कंट्री हम यूज़ करें तो लगाना है सिंगुलर, और जब इसके इसको एज ए हम टीम यूज़ करें तो लगाना है प्लूरल, have लगाएंगे या आर लगाएंगे। तो या जैसे मैं यहाँ एक एग्जांपल है, India is the second largest country in the world, ये एज ए इंडिया इस वक्त एज ए कंट्री यूज़ हुई है। लेकिन जब हम इंडिया को एज ए टीम यूज़ करें, जैसे इंडिया have eleven players, तो यहाँ इंडिया क्या चीज़ है, ये एक टीम की बात हम कर रहे हैं, तो इंडिया के अलेवन प्लेयर्स हैं तो इसके साथ हमने लगाया है हैव। इसी तरीके से India have won the match, तो इंडिया क्या है, यहाँ ये इंडिया जो है ये एक टीम का नाम है, तो India have won the match. तो इस तरीके से ये आपको याद रखना है कि जब India as a country use हो उसके साथ लगाएंगे इज़, और जब India as a team use हो वर्ड तो इसके साथ लगाएंगे हैव या आर। इसी तरीके से हेयर, जब हेयर के साथ इज़ भी यूज़ होता है और आर भी यूज़ होता है। इज़ कहाँ कब यूज़ होता है, जब हम अपने सर के तमाम बालों की बात कर रहे हों तो उस वक्त हम बात करें, उस वक्त हम कहेंगे इज़। जैसे my hair is black, तो उस में जो है पचास बाल भी आ सकते हैं, सौ भी आ सकते हैं, दो सौ भी आ सकते हैं, यानी एक ग्रुप, ये एक ग्रुप की हम बात कर रहे हैं, पूरे हेयर जो ग्रुप है हमारे सर के ऊपर जो पूरे बाल हैं उनकी हम बात करें तो उसके साथ हम लगाएंगे हमेशा इज़। लेकिन जब हम इंडिविजुअली बालों की बात करें, जैसे मैं कहूँगा।
कि मेरी सब्जी में तीन बाल थे, तो हम उस वक्त जो है आर यूज़ करेंगे। जैसे I have found four hairs in the vegetable या there are three hairs in the vegetable. तो जब इंडिविजुअल दो या तीन बालों की बात करें उस वक्त लगेगा आर, लेकिन जब पूरे ग्रुप की बात हो तो उस वक्त लगेगा इज़। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कुछ एक्सेप्शंस जो आपको याद रखनी है। इस टाइप के क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम्स में भी आप पूछे जाते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टाइप होगी concrete and abstract noun. Concrete noun क्या होता है और एब्स्ट्रैक्ट नॉन क्या होता है ये मैं आपको बताता हूँ। कंक्रीट नॉन वो नॉन होते हैं जो कि फिजिकली दुनिया के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। फिजिकली एग्जिस्ट करने का क्या मतलब है, यानी ऐसी चीज़ें दुनिया की जिनको हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, अपने नाक से उनको सूंघ सकते हैं, ईयर से हम वो चीज़ सुन सकते हैं, ज़बान से टेस्ट कर सकते हैं या स्किन से टच कर सकते हैं। यानी जितने जो भी हमारे सेंसेस हैं, फाइव सेंस आर्गन हैं, वो उनको महसूस कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं, सी देख सकते हैं, सुन सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं या टच कर सकते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ दुनिया में एग्जिस्ट करती है वो तमाम हो गई कंक्रीट चीज़ें। फॉर एग्जांपल जैसे डॉग है तो इसको हम देख सकते हैं, ट्री है इसको भी हम देख सकते हैं, एप्पल को हम देख सकते हैं, मून भी एक चीज़ जिसको हम देख सकते हैं, सॉक्स जिसको हम देख सकते हैं, इसी तरीके से वॉइस है ये इसको हम सुन सकते हैं। अच्छा, या जैसे मान लो हम किसी वाटर है तो वाटर इसका हम इसको हम पी सकते हैं, इसका हम टेस्ट कर सकते हैं। तो दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं हमारे आसपास में, जितनी भी दुनिया में हज़ारों चीज़ें जिनको हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, या कुछ ऐसी आवाज़ें हैं उनको हम सुन सकते हैं, या जिनको हम स्मेल जिनकी हम स्मेल कर सकते हैं, वो तमाम चीज़ें हो गई कंक्रीट नॉन। अब एब्स्ट्रैक्ट नॉन क्या होता है? ऐसी चीज़ें जिन जो फिजिकली दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती हैं। फॉर एग्जांपल कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती हैं लेकिन वो नॉन है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, टच, सॉरी टच नहीं, जैसे लव, प्यार है, तो ये एक वर्ड है लेकिन इसको हम आ, ये एक इमोशन है, एक फीलिंग है, लेकिन हम इस लव का जो वर्ड है, क्या हम लव को टच कर सकते हैं, क्या हम लव को देख सकते हैं या इसके बारे में कुछ सुन सकते हैं? नहीं, बल्कि ये एक फीलिंग है जो एग्जिस्ट करती है। और ये जो लव, ये जो वर्ड है ये हो गया, ये नॉन है लेकिन ये एब्स्ट्रैक्ट नॉन है। इसी तरीके से एक वर्ड है ट्रुथ। ट्रुथ एक सच्चाई है, सच्चाई को ना हम देख सकते हैं, ना हम सुन सकते हैं, ना इसका हम टेस्ट कर सकते हैं, बल्कि ये भी एक चीज़ है, ये भी एक इमोशन है जो दुनिया में एग्जिस्ट करती है। इसी तरीके से टाइम को भी हम देख नहीं सकते, हैप्पीनेस खुशी, गमी या बहादुरी या जस्टिस या फ्रीडम या आज़ादी, इस टाइप के जो वर्ड्स हैं ये एग्जिस्ट तो करते हैं लेकिन ना हम इनको देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना टच कर सकते हैं। ये तमाम हो गए एब्स्ट्रैक्ट नॉन। उसके अलावा वो चीज़ें जो दुनिया के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, फिजिकली एग्जिस्ट कर, कर सकते हैं, जिनको हम अपने हाथ से छू सकते हैं, जिसको हम सुन सकते हैं, जिसको देख सकते हैं, वो तमाम दुनिया के अंदर वो चीज़ें वो हो गई कंक्रीट Noun. तो ये आपको पता लग गया होगा कंक्रीट नॉन और एब्स्ट्रैक्ट नॉन क्या है। तो काफ़ी आसान है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। नेक्स्ट हो गया हमारा लास्ट में अब है काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नॉन्स। तो काउंटेबल नॉन कौन हो गए? दुनिया के अंदर वो चीज़ें जिनको हम काउंट कर सकते हैं, वो सिंगुलर भी हो सकती है, प्लूरल भी हो सकती हैं। कोई भी चीज़ जिसको हम गिन सकते हैं, जैसे पचास कारें हैं उनको हम गिन सकते हैं, डेस्क को हम गिन सकते हैं, cup, house, bike, eye, butterfly, दुनिया के अंदर कोई भी चीज़ जिसको हम गिन सकते हैं वो हो गई काउंटेबल नॉन। और वो चीज़ें जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं वो हो गया अनकाउंटेबल नॉन। जैसे फॉर एग्जांपल जिसको हमको जैसे बटर है, मक्खन है, उसको हम गिन नहीं सकते हैं, वाटर को हम काउंट नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके से लिक्विड में आएगा मिल्क, इसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, ऑयल को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, एयर को काउंट नहीं कर सकते हैं, ऑक्सीजन को काउंट नहीं कर सकते हैं, हैप्पीनेस, टाइम या इंफॉर्मेशन, इन तमाम चीज़ों को हम काउंट नहीं कर सकते हैं। अच्छा, मनी है, मनी ये भी अनकाउंटेबल नॉन है। स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपको पहले ही मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग में कि मनी जो है ये अनकाउंटेबल नॉन है। क्यों है? हालांकि मनी जो है पैसा है, पैसे को तो हम गिन सकते हैं, फिर ये अनकाउंटेबल कैसे हो गया? स्टूडेंट्स, यहाँ एक थोड़ा सा कंफ्यूजन मैं आपको दूर कर सकता हूँ। मनी की एक फार्म है रुपीज़ और पैसे। जब मनी जो है in the form of rupees हो और इन the form of पैसे हो तो हम इनको गिन सकते हैं। तो रुपीज़ जो है ये काउंटेबल नॉन है, पैसे जो है काउंटेबल काउंटेबल है। इसलिए हम जब भी हम कहते हैं, मैं मैं आपको कहता हूँ कि मेरे पास सौ रुपये हैं, I have hundred rupees या I have hundred पैसा या I have two hundred rupees, two hundred पैसा, तो रुपीज़ के लिए हम गिन सकते हैं। लेकिन मनी हम कभी नहीं कहते हैं कि I have hundred money या I have hundred two hundred money या I have three hundred money. इसलिए ये जो वर्ड है ये अनकाउंटेबल नॉन है। इसकी जो फार्म है रुपीज़, ये काउंटेबल नॉन है। जैसे हम कह सकते हैं five hundred rupees, six hundred rupees, three hundred पैसे, तो पैसे और रुपीज़ ये काउंटेबल नॉन है और इसकी जो फार्म है मनी, ये अनकाउंटेबल नॉन है। तो स्टूडेंट्स, ये थे तमाम नॉन की टाइप्स। मुझे उम्मीद है नॉन से रिलेटेड आपको तमाम जितने भी इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश। अगर कहीं भी कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे बोल सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको दोबारा आपका कन्फ्यूजन दूर कर सकता हूँ।